नमस्कार, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Computer क्लास। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। प्रथम गणना यंत्र है। ऑप्शन ए है घड़ी, ऑप्शन बी है डिफरेंस इंजन, ऑप्शन सी है अबैकस, ऑप्शन डी है कैलकुलेटर और ऑप्शन ई है ये सभी। राइट आंसर हो जाएगा option C abacus. Next question है, पैकमैन नामक प्रसिद्ध Computer किस काम के लिए बना था? ऑप्शन ए है खेल, ऑप्शन बी है बैंक, ऑप्शन सी है शेयर बाजार, ऑप्शन डी है पुस्तक प्रकाशन, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पैकमैन जो प्रसिद्ध Computer था वो खेल के लिए बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? ऑप्शन ए है Joseph Mary Jacquard, option B है जॉन मॉकली, ऑप्शन सी है ब्लेस पास्कल, ऑप्शन डी है हावर्ड आइकन और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो ब्लेज पास्कल थे उन्होंने मैकेनिकल Computer का निर्माण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पंच कार्ड का आरंभ किया? ऑप्शन ए है पावर्स, ऑप्शन बी है जैकवार्ड, ऑप्शन सी है पास्कल, ऑप्शन डी है ये सभी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह Computer जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी Computer से पहले हुआ था। ऑप्शन ए है यांत्रिक, ऑप्शन बी है विद्युत यांत्रिक, ऑप्शन सी है विद्युत, ऑप्शन डी है ये सभी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विद्युत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनालॉग Computer है। ऑप्शन ए है एक यंत्र जो भौतिक राशि जो लगातार बदलती रहती है वैसे ये डाटा पर कार्य करता है। ऑप्शन बी है यह एक अंकगणितीय उच्च स्तरीय भाषा है। ऑप्शन सी है निम्न स्तर पर संप्रेषित करना। ऑप्शन डी है ये सभी। ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी निम्न स्तर पर संप्रेषित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन पीसी की सही व्याख्या करता है? ऑप्शन ए है सभी स्टाफ के लिए स्वतंत्र Computer, ऑप्शन बी है हर स्टाफ के लिए उपलब्ध पर्सनल Computer जिसका डाटा लेयर सिस्टम से प्राप्त हो सके और सब उत्पादकता में वृद्धि कर सके, ऑप्शन सी है पेंटियम द्वारा निर्मित Computer, ऑप्शन डी है ये सभी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैपटॉप क्या है? ऑप्शन ए है क्लिनिकल प्रयोगशाला में उपयुक्त Computer, ऑप्शन बी है कॉम्पैक्ट द्वारा निर्मित Computer, ऑप्शन सी है छोटे हल्के Computer जो सूटकेस में आ सके, ऑप्शन डी है ये सभी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम, सुपर Computer क्या है? ऑप्शन ए है एक साथ बहुत सारे प्रयोक्ता के डाटा प्रोसेस करता है, ऑप्शन बी है यह तीव्र तथा महंगी Computer सिस्टम है, ऑप्शन सी है बड़े संगठनों में उपयोग होता है, ऑप्शन डी है ये सभी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ये सभी।
वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट भी कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जितने भी आपके एचएससी एग्ज़ाम होते हैं सब में जो है आपका Computer पूछा जाता है। इवन आपका टेन मार्क्स का जो है Computer पूछा जाता है और जो आपकी चंडीगढ़ वैकेंसी निकली हुई है उसमें आपका फिफ्टीन मार्क्स का जो है पंद्रह नंबर का आपका Computer जो है उसमें पूछा जाएगा। इसलिए ये आप ज़रूर कीजिएगा और ध्यान से कीजिएगा। और ये आपके जो क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं ये ल्यूसेंट बुक के आपके क्वेश्चन हैं जो आपके प्रीवियस एग्ज़ामों में आए हुए क्वेश्चन हैं, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए है नोटबुक Computer हल्का तथा नोटबुक के सदृश होता है। ऑप्शन बी है पाम टॉप Computer हल्का तथा जेब में आ सकता है। ऑप्शन सी है पाम टॉप Computer को पायो Computer भी कहते हैं। ऑप्शन डी है पोर्टेबल Computer जो आपका सुबाह्य Computer है, इसको डेस्कटॉप, पीसी या दूसरे Computer से जोड़ा जा सकता है। और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी की जो पाम टॉप टॉप है आपके Computer, इनको हथेली Computer कहा जाता है, ये आपके जो है पॉकेट में आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer का बुनियादी संरचना का विकास किया था। ऑप्शन ए है John von Neumann, option B है चार्ल्स बेबेज, ऑप्शन सी है ब्लेज पास्कल, ऑप्शन डी है जॉर्डन मूरी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा option B Charles Babbage, father of computer भी चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा जो Computer है। ऑप्शन ए है पर्सनल Computer, ऑप्शन बी है सुपर Computer, ऑप्शन सी है लैपटॉप, ऑप्शन डी है नोटबुक और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा option B super computer. Next question है, सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला Computer है। ऑप्शन ए है एनालॉग Computer, ऑप्शन बी है डिजिटल Computer, ऑप्शन सी है ऑप्टिकल Computer, ऑप्शन डी है हाइब्रिड Computer, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B digital computer. Next question है, क्रे क्या है? ऑप्शन ए है मिनी Computer, ऑप्शन बी है माइक्रो Computer, ऑप्शन सी है main frame computer, option D है सुपर Computer और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुपर Computer को ही क्रे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचम पीढ़ी के कंप्यूटरों की प्रमुख विशेषता निम्न में से कौन सी होगी? ऑप्शन ए है घर घर उपयोग, ऑप्शन बी है बहुआयामी उपयोग, ऑप्शन सी है कृत्रिम वृद्धि, ऑप्शन डी है बहुत कम कीमत और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए घर घर उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे Computer जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं के लिए सुविधाजनक होते हैं। ऑप्शन ए है सुपर Computer, ऑप्शन बी है लैपटॉप, ऑप्शन सी है मिनी Computer, ऑप्शन डी है फाइल सर्वर्स, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा option B laptop.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer के आईसी चिप्स के उत्पादन हेतु निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए है क्रोमियम की, ऑप्शन बी है सिलिकॉन की, ऑप्शन सी है प्लेटिनम की, ऑप्शन डी है सोने की और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिलिकॉन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से शुरू हुआ था? ऑप्शन ए है प्रथम पीढ़ी, ऑप्शन बी है द्वितीय पीढ़ी, ऑप्शन सी है तृतीय पीढ़ी, ऑप्शन डी है चतुर्थ पीढ़ी और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी तृतीय पीढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेन फ्रेम Computer के लिए मल्टिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ बनाया गया है? ऑप्शन ए है इन्फोसिस, ऑप्शन बी है माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन सी है जर्मन प्रयोगशाला, ऑप्शन डी है बेल प्रयोगशाला, ऑप्शन ई है रेनबो प्रयोगशाला। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बेल प्रयोगशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ल्स बेबेज के प्रथम मैकेनिकल Computer को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है पाम टॉप, ऑप्शन बी है प्रोसेसर, ऑप्शन सी है कैलकुलेटर, ऑप्शन डी है punch card machine, option E है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे पहला सुपर Computer कब बना? विश्व का पूछा गया है, ना कि भारत का। ऑप्शन ए है 1978, ऑप्शन बी है 1976, ऑप्शन सी है 1980, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ इक्यासी और ऑप्शन ई है उन्नीस सौ बयासी। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी उन्नीस सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत तौर पर किस Computer का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है मिनी Computer, ऑप्शन बी है सुपर Computer, ऑप्शन सी है माइक्रो Computer, ऑप्शन डी है मेन फ्रेम Computer और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C micro computer. Next question है, निम्नलिखित में से Computer का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है मार्कोनी, ऑप्शन बी है एडिसन, ऑप्शन सी है चार्ल्स बैबेज, ऑप्शन डी है हरमन हॉलेरिथ, ऑप्शन डी है ई है मैडम क्यूरी। राइट आंसर हो जाएगा option C Charles Babbage. Next question है, भारत में निर्मित प्रथम Computer का क्या नाम है? ऑप्शन ए है आर्यभट्ट, ऑप्शन बी है सिद्धार्थ, ऑप्शन सी है बुद्ध, ऑप्शन डी है अशोक, ऑप्शन ई है राम। राइट आंसर हो जाएगा option B Siddharth. Next question है, सबसे तेज Computer होता है? ऑप्शन ए है मिनी Computer, ऑप्शन बी है सुपर Computer, ऑप्शन सी है माइक्रो Computer, ऑप्शन डी है मेन फ्रेम Computer, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B super computer. Next question है, भारत में निर्मित परम Computer किस प्रकार का Computer है? ऑप्शन ए है मिनी Computer, ऑप्शन बी है माइक्रो Computer, ऑप्शन सी है सुपर Computer, ऑप्शन डी है main frame computer, option E है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा option C super computer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व में फोर्ट्रॉन के साथ कार्य करने वाले Computer किस युग के Computer थे? ऑप्शन ए है पहले, ऑप्शन बी है दूसरे, ऑप्शन सी है तीसरे, ऑप्शन डी है चौथे और ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी दूसरे। फोटोन जो भाषा आई थी आपकी लैंग्वेज Computer की और कोबोल वो आपकी दूसरे जो है पीढ़ी में ही आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का Computer है? ऑप्शन ए है प्रथम, ऑप्शन बी है द्वितीय, ऑप्शन सी है तृतीय, ऑप्शन डी है चतुर्थ, ऑप्शन ई है पंचम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चतुर्थ पीढ़ी का जो है माइक्रो प्रोसेस जो है प्रोसेसर आपका Computer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के Computer में हुआ? ऑप्शन ए है प्रथम, ऑप्शन बी है द्वितीय, ऑप्शन सी है तृतीय, ऑप्शन डी है चतुर्थ, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तृतीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणना संयंत्र एबैकस का आविष्कार किस देश में हुआ? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है अमेरिका, ऑप्शन डी है यूनान और ऑप्शन ई है मलेशिया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।